नमस्कार दोस्तों, वेस्ट एशिया के अंदर में जो इसराइल और iran के बीच में पूरा अनरेस्ट चल रहा है, उसमें यूएसए ने एक चीज साफ कर दी थी। यूएसए ने इसराइल से रिक्वेस्ट किया था कि आप इस मामले को पूरा एस्केलेट मत करो, आप दोबारा से काउंटर अटैक मत करो iran के ऊपर। iran को हम पनिश करेंगे, लेकिन हम डिप्लोमेटिक तरीके से iran को पनिश करेंगे। डिप्लोमेटिक तरीके से तरीके से पनिश करने का मतलब क्या था कि हम iran के ऊपर नए सैंक्शंस लगाएंगे, उनके ट्रेड के ऊपर सैंक्शंस लगाएंगे, क्योंकि ऑलरेडी आपको पता है कि US ने कई सारे सैंक्शंस लगाए हुए हैं iran के ऊपर में। तो यही चीज़ को फिर से एक बार कंफर्म किया है us के सेक्रेटरी जो हैं ट्रेजरी डिपार्टमेंट के, जिनका नाम है जेनेट येलेन। उन्होंने कहा है कि हम तो जी अब न्यू सैंक्शंस लगाएंगे iran के ऊपर में, और iran की जो ऑयल इंडस्ट्री है, हम iran की ऑयल इंडस्ट्री को टारगेट करेंगे। iran का जो ऑयल एक्सपोर्ट हो रहा है बाहर के देशों में, उसको इस बार टारगेट करने की कोशिश करेंगे और काफ़ी अग्रेसिव तरीके से हम इन सैंक्शंस को लगाएंगे। अब देखो, ये सैंक्शंस जब iran के ऊपर लगेंगे ना, तो iran की इकॉनमी बहुत ज़्यादा क्रिपल होने के चांसेस हैं। क्यों चांसेस है? और इसीलिए iran जो है वो डिप्लोमेटिक तरीके से, डायलॉग के तरीके से इस पूरे मामले को परस्यू करने की कोशिश कर रहा है। iran क्यों इस पूरे मामले को एस्केलेट नहीं कर रहा है? इसीलिए एस्केलेट नहीं कर रहा है। इसीलिए मैंने आपको बोला कि iran ने जो अटैक किया है ना, ये स्ट्रैटेजिक अटैक था, लेकिन अब इसके बाद कोई अटैक नहीं करने वाला iran, because already Iran में कई सारी इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स चल रही हैं। और अगर आप डिटेल में देखोगे तो यूएसए ने iran के ऊपर कई सारे सैंक्शंस लगाए हैं, जैसे कि डायरेक्ट सैंक्शंस लगाए हुए हैं, जैसे कि यूएसए और iran के बीच में सारे ट्रेड जो हैं वो बंद हैं, और iran के जितने एसेट्स हैं us के अंदर में, iran के गवर्नमेंट के जितने एसेट्स हैं वो सारे एसेट्स फ्रीज्ड हैं। जितना ट्रेड डॉलर में हुआ है वो ट्रेड का जितना पैसा है वो भी फ्रीज किया हुआ है पहले का जितना है। तो iran के ऊपर ऑलरेडी इतने बड़े बड़े सैंक्शंस लगे हुए हैं। अब अगर न्यू सैंक्शंस लगेंगे तो इकॉनमी बहुत ज़्यादा क्रिपल हो जाएगी। अब ये जो सैंक्शंस यूएसए ने iran के ऊपर लगाए हैं, क्यों लगाए हैं, इसके पीछे की कहानी क्या है, मतलब us को दुश्मनी क्या है iran से कुल मिला जुला के। देखो, दुश्मनी शुरू होती है 1979 के अंदर में। पूरी कहानी आप समझना क्या हुआ था। देखो, 1979 से पहले की बात है ना जो, तो us के बहुत अच्छे रिलेशन थे iran के साथ में, क्योंकि iran के अंदर में आपको पता है एक कम्युनिस्ट गवर्नमेंट थी, और वो गवर्नमेंट जो है वो पूरी तरीके से us की पपेट थी, एक तरीके से वेस्ट की पपेट थी। तो वो गवर्नमेंट जैसे हटी iran के अंदर में 1979 में रिवॉल्यूशन हुआ, और उसके बाद रूहुल्लाह खोमेनी जो है वो iran के सुप्रीम लीडर बन जाते हैं। अब जैसे ही iran के वो सुप्रीम लीडर बनते हैं तो us को बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है कि वहाँ पर एक इस्लामिक गवर्नमेंट आ गई जो कि एंटी वेस्टर्न गवर्नमेंट है। सारे वेस्ट की कंपनीज को वहाँ से भगा दिया गया, जितना भी ये वहाँ पे मॉडर्नाइजेशन हो रहा था उन सारे मॉडर्नाइजेशन के इम्पैक्ट को रोक लिया गया था। हमारी एक पूरी iran के ऊपर, iran की मॉडर्नाइजेशन के ऊपर हमने वीडियो बनाई हुई है, मैं लिंक आपको पिन कर दूंगा, आप देख लेना कि iran में क्या सिचुएशन थी उससे पहले और 1979 के बाद कैसे बदला iran. तो उस तरीके से 1979 के रिवॉल्यूशन के बाद से us की गवर्नमेंट से थोड़ी सी खिंचातानी हो गई थी, और इसीलिए us ने पहली बार iran की गवर्नमेंट को के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया कि ये लोग टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस को फंड करते हैं और टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस के सपोर्ट से ही ये सुप्रीम लीडर बने हैं। क्योंकि फतेह पार्टी जो थी उस समय पर वो पैलेस्टीन के मामले को लेकर के काफ़ी ज़्यादा फेमस थी। फतेह पार्टी के काफ़ी ज़्यादा क्लोज थे रूहुल्लाह खुमैनी, और रुहुल्ला खोमेनी जो थे वो एक लेबनीज राइटर थे जिनको बाद में सज़ा दे दी गई थी फांसी की, उस लेबनीज राइटर के शिष्य थे। तो इसीलिए यूएस को रुहुल्ला खोमेनी से खास दिक्कत थी कि वो सुप्रीम लीडर कैसे बन गए iran के, और इसीलिए उन्होंने 1980s में पहली बार iran के ऊपर सैंक्शंस लगाए। लेकिन ये सैंक्शंस बहुत अग्रेसिव सैंक्शंस नहीं थे। अग्रेसिव सैंक्शंस iran के ऊपर में कब लगना शुरू हुआ है? अग्रेसिव सैंक्शंस इन्होंने पहला अग्रेसिव सैंक्शन साल 1992 में लगाया। यह अग्रेसिव सैंक्शन क्या था कि कोई भी बायलेटरल ट्रेड नहीं होगा यूएसए और iran के बीच में। लेकिन iran को इससे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा क्योंकि iran के लिए बहुत बड़ा मार्केट था भी नहीं यूएसए। तो यूएस से अगर बायलेटरल ट्रेड बंद हो रहा है तो iran को कोई बहुत ज़्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ा, थोड़ा बहुत इंपैक्ट उसकी इकॉनमी में पड़ा, लेकिन इससे कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं हुई। लेकिन मेजर सैंक्शन अगर आप देखोगे यूएसए ने, तो वो मेजर सैंक्शन यूएसए ने साल 2002 से लगाना शुरू किया। हुआ क्या था कि देखो साल 2001 में एक बहुत बड़ा घटना हुई थी यूएस के अंदर में, आप सबको पता है 9/11 अटैक्स हुए थे। और जो ये 9/11 अटैक्स हुए थे इसके बाद यूएसए और उसके एलाइज काफ़ी ज़्यादा डर गए, क्योंकि साल 2000 से iran ने अपनी न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज़ को डेवलप करना शुरू कर दिया था। उन्होंने अपने न्यूक्लियर वेपन्स और न्यूक्लियर प्रोग्राम चलाना शुरू कर दिया था। इस चीज़ से काफ़ी ज़्यादा वेस्टर्न कंट्रीज डर गई थी। क्यों डर गई थी? अब ये वेस्टर्न कंट्रीज क्यों डर गई थी और क्यों ये सैंक्शंस लगाती हैं, ये सारी चीज़ें हम समझेंगे। पहले आप world affairs टीम की तरफ से एक बड़ी अनाउंसमेंट है उसको सुन लीजिए। upsc CSE 2023 का रिजल्ट फाइनली आ गया है। unacademy टीम की तरफ से बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस उन सारे कैंडिडेट्स को जिन्होंने साल भर इतनी मेहनत करके फाइनली अपना नाम upsc की होली पीडीएफ में देखा होगा। ये unacademy के लिए भी एक बहुत बड़ा ह्यूज सक्सेस है because all India rank one जो आदित्य श्रीवास्तव सर हैं वो unacademy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म लर्नर रहे हैं। उनके साथ साथ all India rank three Ananya Reddy ma'am हैं, वो भी unacademy की ऑनलाइन प्लेटफॉर्म लर्नर रह चुकी हैं। और उसके साथ साथ सृष्टि डबास मैम जिनकी ऑल इंडिया रैंक सिक्स आई है वो भी ऑनलाइन की टेस्ट सीरीज का पार्ट रह चुकी हैं। बल्कि इतना ही नहीं, unacademy ने इस साल 300 से भी ज्यादा सिलेक्शंस दिए हैं और ये unacademy टीम के लिए बहुत बड़ा सक्सेस है। लेकिन इस सक्सेस को हम unacademy की टीम जो है वो अपने world affairs की ऑडियंस के साथ मिलकर के सेलिब्रेट करना चाहती है और इसीलिए हमने अपना जो upsc CSE का कोर्स फीस था उसमें बिगेस्ट एवर ड्रॉप किया है। जो कोर्स हमारा 75,000 का था उसको हमने कम करके 29,999 का कर दिया है, विच इज़ ह्यूज. आप समझना कि आपको इतनी कम फीस में जो unacademy के बेस्ट एजुकेटर्स हैं वो क्वालिटी कंटेंट दिया करेंगे। अगर आप इस कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हो तो हमने एक वेबसाइट का लिंक दिया डिस्क्रिप्शन में, आप उस वेबसाइट पर जा करके इस कोर्स को डिस्काउंटेड प्राइस पर अवेल कर सकते हो। बस हाँ, ये एक बात ध्यान में रखना कि जहां पर आपको Discount Code का ऑप्शन आएगा वहां पर आप ये Discount Code लिखिएगा A P Y T ten. A P Y T ten आप जैसे ही लिखेंगे तो आपको फीस जो है वो पूरी डिस्काउंटेड फीस में पूरा कोर्स आपको अवेल हो जाएगा। I hope आपने अनाउंसमेंट सुन ली होगी। अब वीडियो पर वापस आते हैं। अब हुआ क्या कि इन वेस्टर्न कंट्रीज को यह डर था कि iran के जो मिलिशियाज हैं, जैसे कि हिजबुल्लाह काम कर रहा है, हमास काम कर रहा है, हूदीज काम कर रहे हैं, इराक में मिलिशियाज हैं, iran के इराक में मिलिशियास हैं, सीरिया में मिलिशियास हैं, ये सारे जो मिलिशियास हैं, अगर iran अपना न्यूक्लियर वेपन डेवलप कर लेता है तो वो ये टेक्नोलॉजी तो इन सबको भी दे देगा, और फिर तो ये सारे जो आतंकवादी संगठन है ये तो बिल्कुल आतंक मचा देंगे पूरे देश में, पूरी दुनिया में। ये कभी भी धमकी दे देंगे us को कि भाई हम तो न्यूक्लियर मार देंगे अगर ये हमारी डिमांड नहीं मानी तो, ये डिमांड नहीं मानी तो। तो ये न्यूक्लियर वेपन है, ये किसी भी तरीके से इन मिलिशियाज के पास नहीं जाना चाहिए। और इस पर ना सर्वसहमति हुई, जो iran की क्लोज कंट्रीज थी ना, रशिया जैसी कंट्रीज, उन्होंने भी, वो भी इस चीज़ से सहमत थी कि हाँ भाई ये जो न्यूक्लियर वेपन है ये इन आतंकवादी संगठनों के पास नहीं जाना चाहिए। तो उन्होंने क्या किया, साल 2002 में पहली बार बड़ा सैंक्शन लगाया iran के न्यूक्लियर प्रोग्राम को टारगेट करके। तो साल 2002 में यूएसए ने सैंक्शन क्या लगाया iran के ऊपर में कि iran के अंदर जो एटॉमिक एनर्जी ऑर्गेनाइजेशन काम कर रही है वो उसको बैन कर दिया। दूसरी तरफ जितनी भी कंपनीज जो बाहर की कंपनीज ने इन्वेस्ट किया हुआ था iran के न्यूक्लियर प्रोग्राम के अंदर में, उन सारी कंपनीज को बैन कर दिया। और उसके साथ साथ iran के कई सारे बैंक्स को बैन किया, जिसमें से सेंट्रल बैंक ऑफ iran का भी एक बैंक था, उसको भी बैन कर दिया, उसके सारे एसेट्स को फ्रीज कर दिया यूएसए ने। इस सैंक्शन के बाद पहली बार जो iran की जो इकॉनमी है उसको थोड़ा सा धक्का लगा। लेकिन iran के लिए बड़ा मार्केट जो था वो उस समय भी चाइना था, उस समय भी iran जो है वो एशिया में अच्छा खासा बिजनेस कर रहा था, तो iran को बहुत ज़्यादा कोई फर्क नहीं पड़ रहा था और इससे us को बहुत प्रॉब्लम थी। us के सैंक्शंस जब फेल होते हैं तो us को आप देखो एक तिलमिलाहट आ जाती है उनके अंदर में। तो उन्होंने साल 2010 में क्या किया कि प्राइमरी सैंक्शन से कोई काम तो चल नहीं रहा है, उनको ये बात समझ में आ गई। प्राइमरी सैंक्शंस क्या थे जो us ने डायरेक्ट लगाए थे कि भाई बायलेटरल ट्रेड बंद हो गया, भाई हमने आपके एसेट्स फ्रीज कर दिए, ये सब डायरेक्ट सैंक्शन जो us ने खुद लगाए थे उसको कहते हैं प्राइमरी सैंक्शंस। यूएसए ने फिर सेकेंडरी सैंक्शंस देखना शुरू किया। us ने यूएन के अंदर में पूरा रिजोल्यूशन पास कराया कि भाई हमें न्यूक्लियर डिटरेंस चाहिए, iran जो है अपना न्यूक्लियर वेपन बना रहा है, iran का बिजनेस चल रहा है, ऑयल से जो पैसा आ रहा है उसको वो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस को फंड करने में लगा रहा है, और इसीलिए टेररिज्म जो है वो वेस्ट एशिया से आगे चल करके यूरोप में आ रहा है और एशिया में जा रहा है, तो इस टेररिज्म को रोकना चाहिए। तो सारी कंट्रीज जो जितनी वेस्टर्न कंट्रीज हैं, ईयू की कंट्रीज हैं, सबको मिल करके iran के खिलाफ एक रिजोल्यूशन पास करना चाहिए। वो रिजोल्यूशन पास हो जाता है। अब आप समझना, ये जो यूएन का रिजोल्यूशन पास हुआ था साल 2010 में, इसमें रशिया ने भी अपना वीटो नहीं यूज़ किया था। आप समझना ये सारी डायनेमिक्स को। उसके बाद क्या हुआ था कि जैसे ये सैंक्शंस पास होते हैं यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के, उसके बाद साल 2010 में सबसे बड़ा सैंक्शन लगता है iran के ऊपर में, iran की ऑयल कंपनीज को टारगेट किया जाता है। iran के अंदर में जितने इंटरनेशनल बैंक्स काम कर रहे थे उन लोग को टारगेट किया जाता है। इन सब पे, इन सबको कंपेल किया जाता है कि आप iran के देश से बाहर निकलिए, आप iran में कोई बिजनेस नहीं कर सकते, आप iran में कोई इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते। अब जब बाहर से इन्वेस्टमेंट नहीं जाएगा iran के अंदर में, तो ऑब्वियस सी बात है iran की इकॉनमी तब क्रिपल होना शुरू करेगी। बहुत सारी चाइनीज कंपनी iran में काम कर रही थी, उन सबको कंपेल कर दिया गया बाहर निकलने के लिए। बहुत सारे इंटरनेशनल बैंक्स वहाँ पर काम कर रहे थे, उनको कंपेल किया गया बाहर निकलो। जितनी भी कंपनीज ने iran की ऑयल में इन्वेस्ट किया था, सबके पैसे वहाँ पे डूब गए थे, सारी कंपनीज वहाँ से बाहर निकलना शुरू हो गई थी। और इसके बाद iran की इकॉनमी पर मेजर सेटबैक पड़ा था और वो दो साल 2012 आते आते एकदम क्रिपल हो गई थी।
इसीलिए पहली बार iran की सरकार साल 2012 के बाद 2013 में us के सैंक्शंस के सामने झुकी थी और साल 2013 में उन्होंने जॉइंट प्लान ऑफ एक्शन पर साइन किया था। वो एक इनिशियल एग्रीमेंट था। उसके बाद साल 2015 में उन्होंने क्या किया, साल 2015 में iran की सरकार ने जेसीपीओ पे साइन कर दिया। जेसीपीओ बेसिकली क्या था, joint comprehensive plan of action कहते हैं। अब इस joint comprehensive plan of action के थ्रू कई सारे टर्म्स जो us के थे उनको मान लिया iran की सरकार ने। जैसे पहला टर्म था कि आप अपनी न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज़ को डेवलप नहीं करोगे, आप न्यूक्लियर वेपन नहीं डेवलप करोगे, न्यूक्लियर प्रोग्राम को बंद कर दोगे। उन्होंने मान लिया कि जी हम बंद कर देंगे। उन्होंने कहा कि हम उनके ऊपर एक और कैप लगा, देखो यूरेनियम सबसे ज़रूरी चीज़ है न्यूक्लियर वेपन बनाने के लिए, तो उन्होंने कहा कि हम अपनी कंट्री में सिर्फ ज़रूरत के हिसाब से 20% यूरेनियम के डिपॉजिट्स रखेंगे। iran ने इस चीज़ पे भी हाँ कर दी और iran ने इस चीज़ पर भी हाँ कर दी कि जो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी है आई ए ई ए, आई ए ई ए के जितने भी इंस्पेक्टर्स हैं जो हमारी कंट्री में आएंगे वो हमारी कंट्रीज में आ करके कोई भी चेक कर सकते हैं, किसी भी फैक्ट्री को चेक कर सकते हैं, किसी भी हमारे डिपॉजिट्स को चेक कर सकते हैं कि हम कोई भी गलत तरीके से न्यूक्लियर वेपन डेवलप नहीं कर रहे हैं। कभी भी वो आ सकते हैं, हमारे सारे एसेट्स को भी वो चेक कर सकते हैं, सारी रिपोजिटरी चेक कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें जब iran ने मान ली तो यूएसए ने साल 2015 के बाद जो अपने डायरेक्ट सैंक्शंस लगाए थे और उनको ईज़ कर दिया और इनडायरेक्ट सैंक्शंस को हटा दिया, जिसके बाद बड़े-बड़े बैंक्स, जिसके बाद बड़ी कंपनीज जो हैं वो iran के अंदर में जाना शुरू हुई, उनका ऑयल का प्रोडक्शन ज़्यादा बढ़ना शुरू हुआ। अब जैसे ये सैंक्शंस वगैरह हटे थे तो iran की इकॉनमी थोड़ा-थोड़ा ट्रैक पर आ रही थी, लेकिन इसके बाद क्या होता है कि इसके बाद डोनाल्ड ट्रंप जीत जाते हैं साल 2018 में, आपको पता है। और 2018 में जैसे ही डोनाल्ड ट्रंप आते हैं, डोनाल्ड ट्रंप ने बहुत बड़े सैंक्शंस लगा दिए iran के ऊपर में फिर से। ये जो जेसीपीओ से सारे सैंक्शंस लिफ्ट किए थे इसको दोबारा से उन्होंने iran के ऊपर में लगा दिया। तो अभी ये सारे सैंक्शंस एज it is लगे हुए हैं iran के ऊपर में। और उसके साथ साथ में अगर डोनाल्ड ट्रंप फिर से इलेक्शन जीत करके आ जाते हैं us में तो iran के लिए बहुत बड़ी मुसीबत खड़ी होने वाली है। लेकिन अगर वो नहीं भी जीतते हैं तो ऑलरेडी इतने सैंक्शंस के बावजूद जब जो बाइडन की सरकार ये कह रही है, जब जेनेट येलेन ये कह रहे हैं कि हम नए सैंक्शंस को, हम नए सैंक्शंस के लिए देख रहे हैं और इस बार हम ईरानियन ऑयल को मेजरली टारगेट करेंगे, तो ईरानियन ऑयल मतलब आप समझ लो iran की इकॉनमी का सबसे बड़ा बेस है, और जब ये लोग उसको टारगेट करेंगे तो iran की इकॉनमी ऑलरेडी इतनी इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स में है और ज़्यादा प्रॉब्लम्स में आ जाएगी। तो इसीलिए iran के लिए पूरा मुद्दा बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो चुका है। तो I hope आपको ये पूरा मामला समझ में आ गया कि us के नए सैंक्शंस iran को किस तरीके से क्रिपल करेंगे, पुराने कौन से सैंक्शंस ऑलरेडी iran के ऊपर हैं। तो आज के लिए इतना ही। Thank you and have a nice day.